News 18 इंडिया तो दिल्ली कूच का एलाम किया गया है इसे में सुरक्षा ववस्ता कड़ी कर दी गई है बॉर्डर पर सुरक्षा चाक चौबंध है तो चंदीगर में कल ये बैठक होती है आपको बताएं कि पांच घंटे तक ये बैठक चलती है जिसमें केंटरी मंत्री पियुष गोयल रहते है अरजिन मुंदा केंटरी मंत्री शामिल होते है कई केंटरी मंत्री होते है किसान मेता बैठक में मौझूद रहते है लेकिन उसके बावजूद बैठक बे नतीजा रही इसमें कई सारी मांगे है और ऐसे में किसान नेताओं का ये कहना है कि जब सहमती नहीं बनी है तो उन्होंने दिल्ली कूच का ऐलान किया है अब किसानों को रोकने की कहां कहां तयारी की गई है आपको बताएं कि माला हर्याना शंभू बॉर्डर पर रोकने की तयारी की गई है इसके लाबा को रुक्ष्वेत्र में रोकने की तयारी की गई है जजजर में जहां जहां से किसान आ सकते हैं महाँ पर उकने की तैयारी की गई है क्योंकि कई सारे गाओं की किसान है तो चंदीगर में किसानों और केंड़ सरकार के बीच बैठक बे नतीजा रही और ऐसे में आज किसान अंदोनन का एलान किया है दिल्ली कूछ करेंगे सुभा तस बज़ा हम लोगों ने लंबी बातचीत की है सरकार के साथ हर मुद्दे के उपर डिसकसन हुई है हमने सरकार का जो भाव देख लिया है हमें नहीं लगता सरकार किसी मांग पर सेंसीरियस है हमें नहीं लगता किसी मांग को उचित धंक से वो पूरा करना चाहते हैं और इसलिए तो हमन अपनी मांगों को मनवाने के लिए किसान एक बार फिर से दिल्ली कूच करने के लिए पूरी तरह से तयार दिखाई दे रहे हैं सरकार ने उन्हें मनाने की खूब कोशिश की है लेकिन चंडीगर में हुई पांच घंटे के मेराथन बैठक के बाद भी कई मुद्दों पर बात नहीं बन पाई है और इसके बाद केसानों ने अपना प्रदर्शन जारी रिखने का रोका जा सके लिख अुगा किसान सरकार मांग है नहीं मानने का अरोप नगा रही है लेकिन केनरी मर्च से अरजून मुंदा का यह कहना है कि किसानों के साथ कई मुद्धों पर गंभीन से बात नहीं बन पाई है उन पर बात चीत के जरीए समधान निकाला जाएगा तो अरजिन मुंडा ने कहा कि कई मुद्धों पर बातचीत हुई है सहमती बनी है लेकिन जिन मुद्धों पर सहमती नहीं बनी है ऐसे में उनका समधान निकाला जाएगा गंभीरता से बातचीत हुई है और बातचीत के जरीए ही समधान न कालेंगे लेकिन इससे पहले किसान नेताव को आपने सुना उन्होंने कहा कि हम तो दिल्ली कूछ करने वाले हैं बातें नहीं माने गई कि किसान संगठनों के साथ बादचीत कि बहुत गंबिर्था पुरुबख फुई और सरकार हमेशा चाहती है कि बादचीत के माध्यम से हर किसी समस्या का समाधान हम निकाल सकते हैं अस्थाई समाधान के लिए एक कमिटी बनाने की आवसकता है और उसमें हम अपनी सारी बातों को रखे और उसका अस्थाई समाधान ढूंडे अब आपको बताते हैं कि आखिर किसानों और केंडी सरकार के बीच पांच घंटे तक ये बैठक हुई है बैठक में बिजली अधिनियम 2020 को रद करने पर चर्चा हुई यूपी के लखीमपूर खीरी में मारे गए किसानों के परिजनों को मुआवजा देने पर भी बातचीत हुई अब आपको बताते हैं कि किसान आंदोलन की समय किसानों पर दर्ज मुकद्णों को वापस लेने पर चर्चा की गई तो ये एहम मुद्धे हैं जिन पर बातचीत हुई है बैठक में सरकार और किसान संगट्णों के बीच कई मुद्धों पर सहमती बनी लेकिन सबसे एहम बात MSP, Guarantee, किसान कर्ज माफी पर आभी भी मामलाग फसा हुआ है वहीं स्वामिना तन आयों को लेकर भी सरकारों किसान संगट्णों के बीच बातचीत नहीं बन पाई है अब आपको यह बताते हैं कि आखिर केद्ध सरकार के साथ 5 घंटे तक चली बैठक के बाद किसानों के केर्रु सरकार पर क्या-क्या आरोप किसानों ने लगाए है किसान नेताओं ने कहा कि हमें नहीं लगता कि सरकार हमारी मांगों को पूरा करना चाहती है। किसी भी तरह के हालात से निपटने के लिए तैयारियां मुकमल कर ली गई है। अब आपको बताते हैं कि आखिर किसानों के दिल्ली कूच का मकसद क्या है। मुआवजा देने की ववस्ता हो। मनरेगा के तहट हर साल 200 दिनों के लिए रोजगार उपलब्द करवाया जाए। मनरेगा में मजदूरी बढ़ा कर 700 प्रती दिन की जाए। मनरेगा में कृशी को शामल किया जाए। मेर्च, हल्दी और दूसरे मसालों के लिए राष्ट्री आयोक का गठन किया जाए। लिस्ट लंबी है। संविधान की पांचवी सूची को लागू किया जाए। और आदिवासियों की जमीन की लूट बंद की जाए। ये तमाम मांगे किसानों की है। दिल्ली पुलिस की सबसे बड़ी तयारी सिंगो और टिकरी बॉर्डर पर देखी गई है। अधिकर हम लोग हर चीज को मानटर करें इंक्लूदिंग सोचल मीडिया और जो भी इंपुट्स हारे है। और हमारे अध्वान्स पॉट्स भी हम लोग ने दिप्लॉई के वे हैं। दीप इंसाइड यूप एंद इंसाइड हर्याना इवन अस फार अस पंजाब तो ये गिटिंग लाइव इंफिमेशन वापनिंग और हम लोग ने अपना जो एक आरेज्मेंट है। इसी इंतिजाम के लिए कल एक 144 का एक मैंने प्रहबिटरी ओडर भी अपने जिले के लिए मैंने एक इशू किया था। तो हम लोग पूरी तरह से तयार हैं। दिल्ली को चारों तरफ से सील किया गया है। किसानों ने दिल्ली पहुशने का एलान किया है। और कुस्ती के मद्य नजर दिल्ली, पंजाब, हरियाना में तयारें की जा रही है। जगा जगा बैरिकेजिंग है। सुरक्षा वैवस्ता को चोस्त दुरूस्त किया गया है। अलग-अलग तस्वीरे आपके सामने हैं। आठ तस्वीरे हैं। ऐसे में चप़े चप़े पर सुरक्षा वलों की तैनाती है ताकि माहोल न बिगड़े और किसी भी तरह की परिशानी लोगों को न हो। किसानों के दिल्ली चलो मार्च को देखते हुए दिल्ली की सीमा पर सुरक्षा और जादा कड़ी कर दी गई है। जगे जगे बैरिकेटिंग लगाई गई है और पूरे इलाके में धारा 144 लागू कर दी गई है पूरी दिल्ली पर पैनी नजर रखी जा रही है ताकि कहीं पर भी कोई अपनी घटना ना हो सके किसानों को रोकने के लिए तीन राज्यों में तैयारियं की गई है हर्याणा पंजाब और दिल्ली में जबरदस्त तैयारी है तीन तस्वीरे आपको दिखाते हैं हर्याणा के अंबाला में पंजाब की और से आने वाले किसानों को रोकने के लिए मौकडिल की गई हर्याणा पुलिस ने पंजाब की और आंसु गैस की गोले फेकर मौकडिल की तो वही दिल्ली में गाजिपूर बॉटर पर आरेफ की तैनाती कर दी गई, सीमा को सील किया गया है, अमरिट सर में किसानों का एक जथा पहुंचा है, दावा किया जा रहा है कि किसान दिल्ली की ओर कूच करने लगे हैं, तो अंबाला में मौकडिल हुई है, तैयारियां परक्टने की कोशिश मौकडिल के जरिये, दिल्ली तो तीन तस्वीर आपके सामने हैं, कल पांच घंटे तक बैठक होती है, चंदीगड में किसान और केंडर सरकार की बीच, किसान नेता उसके बाद नीजा से मुखातिब होते हैं, कहते हैं सरकार गंपिर नहीं है, सरकार कह रहे हैं कुछ मुद्दो पर सहमती बनी है, लेकि तीन तस्वीर आप देखिए, क्योंकि किसान तो एलान कर चुके हैं, कि वो दिल्ली कूच करने वाले हैं, ऐसे में अमबाला में मौक ब्रिल की गई, दिल्ली यूपी सीमा पर आरेफ की तैनाती है, अमरत सर से किसानों का जित्था निकला है, लेकिन बॉर्डर पर रोकने क पूरी तैयारी है, उधर हरियाना पुलिस ने किसानों के दिल्ली मार्च को देखते हुए, एडवाईजरी जारी कर दी है, और दिल्ली से आने जाने वाले लोगों से एडवाईजरी का पालन करने की अपील की है, क्योंकि आम लोगों को फरक पड़ता है, आम लोग जैम से दोचार होते हैं हरियाना पुलिस ने कि सानों के दिल्ली मार्च के मद्दे नजर लोगों से आवाजाही के लिए रेल का उपयोग करने की अपील की है कि साड़क मार्ग से मत जाईए रेल सेवा का आनंद लीजे इसके लावा चंदीगर से दिल्ली जाने के लिए पंचकुला, बर्वाला, साहा, शाहाबाद, कुरुकशेत्र के रास्ते जाए इसके लावा पंचकुला, बर्वाला, यमुनानगर, लाडवा, इंदरी, करनाल के रास्ते जाए ये एडवाइजरी हरियारा पुलिस की तरफ से जारे की गई है जारे की तरफ से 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 जारे की तरफ स